Dhaba style में बनी हुई matarpaneer की सब्ज़ी किसे पसंद नहीं होती। तो आज मैं वही matarpaneer की सब्ज़ी आपको बना के दिखाऊँगी और वो भी उन्हीं मसालों के साथ जो कि आपके घर में आसानी से अवेलेबल होते हैं। अगर आपके matarpaneer में वही ढाबा वाला टेस्ट आप चाहते हैं तो मेरी ये रेसिपी पूरी देखें और इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरीके से नोट कर लें। तो सबसे पहले कढ़ाई में लेंगे हम चार बड़े चम्मच तेल। तेल थोड़ा गर्म हो जाने पर इसमें डालेंगे प्याज। यहाँ मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, जिन्हें मैंने इस तरीके से लंबा लंबा कट कर लिया है। और अब इन प्याज को हम तब तक पकाएँगे जब तक कि ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। शुरुआत में हम गैस की फ्लेम हाई ही रखेंगे, पर हाँ इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि प्याज जले नहीं। वैसे तो प्याज को गोल्डन ब्राउन होने में काफ़ी समय लगता है, पर फिर भी इसे चलाते रहिए ताकि प्याज जले नहीं। पाँच मिनट हो गए हैं दोस्तों प्याज को पकाते हुए और देखिए थोड़े थोड़े ब्राउन होने लग गए हैं हमारे प्याज। अब हम क्या करेंगे कि फ्लेम को लो पे शिफ्ट कर देंगे, क्योंकि एक बार जब प्याज ब्राउन होने लग जाते हैं तो उसके बाद वो काफ़ी जल्दी कुक होते हैं। सात से आठ मिनट हो गए हैं प्याज को यहाँ पकाते हुए और देखिए ज़्यादातर प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है, पर अभी भी कुछ प्याज सफ़ेद नज़र आ रहा है। तो इस वक्त अब हम इसमें डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच से छः लहसुन। लहसुन और अदरक हम यहाँ पे इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हम उसे ओवर कुक नहीं करना चाहते हैं। दो मिनट हो गए हैं इसे पकाते हुए और अब आप देखिए प्याज पूरी तरीके से ब्राउन हो चुका है। और अब मैं क्या करूँगी कि मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी और यहाँ जो एक्स्ट्रा का तेल है वो हम कढ़ाई में ही छोड़ देंगे क्योंकि हम आगे की रेसिपी पूरी इसी तेल को इस्तेमाल करते हुए बनाएँगे। और देखिए कितनी बढ़िया तरीके से प्याज हमारा बनके तैयार हुआ है। तो अब हम इसे पूरी तरीके से पहले ठंडा होने देंगे और फिर मिक्सर में डालकर इसको हम पीस लेंगे, इसका एक ड्राई पेस्ट बना लेंगे बिना पानी डाले। तो ये देखिए प्याज ठंडा हो गया था तो हमने इसको मिक्सर से निकाल लिया है ग्राइंड करके और देखिए कितना बढ़िया तरीके से हमारा एक ड्राई पेस्ट तैयार हो गया है। तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। तो चलिए अब आगे चलते हैं और ये कढ़ाई में जो हमारा तेल बच गया था इसी में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ छोटा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला और एक छोटा चम्मच छोले मसाला। छोले मसाला ऐड करने से आपके matarpaneer को एक अलग ही स्वाद मिलेगा। अब इसे फटाफट मिक्स कर लेंगे, बस दो मिनट पकाएँगे। मसाला डालते समय ज़रूर इस बात का ध्यान रखिए कि तेल गरम नहीं होना चाहिए। अगर तेल गरम होगा तो हमारे मसाले सारे जल जाएँगे और उससे ग्रेवी में एक बहुत ही गंदा स्वाद आएगा। तो इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि या तो आप गैस की फ्लेम ऑफ़ कर दें और उसके बाद ये सब मसाले डालें और फिर चालू करें, या तो एकदम लो फ्लेम पर रखें और उसके बाद मसाले डालें। तो यहाँ मसालों को दो मिनट कुक कर लिया है मैंने और अब हम डालेंगे दो छोटे चम्मच बेसन यहाँ पर।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना रहे। बेसन हमने इसलिए डाला है क्योंकि बेसन ग्रेवी को थिकनेस देता है। और अक्सर आपने देखा होगा कि जब हम ग्रेवी डिशेस बनाते हैं और वो ठंडी हो जाती है तो वो पानी छोड़ने लगती है, तो वो समस्या बेसन डालने से नहीं होती है। दो मिनट बेसन डालकर हम इसे चलाते हुए पका लेंगे ताकि इसका कच्चा स्वाद निकल जाए। और अब यहाँ मैंने फ्रेश टोमेटो का पेस्ट लिया है। तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को मिक्सर से पेस्ट बनाकर निकाल लिया है। आप चाहे तो यहाँ फ्रेश टमाटर यूज़ कर सकते हैं या टोमेटो प्यूरी जो बाज़ार में आजकल आसानी से मिलती है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा मसाला तेल ना छोड़ दे। तो पहले तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर ढक्कन लगाकर इसे करीबन 10 से 15 मिनट तक पकाएंगे। बीच-बीच में ढक्कन खोलकर इसे चलाते रहेंगे और थोड़ा नीचे से स्क्रेप कर लेंगे क्योंकि हमने इसमें बेसन डाला है और बेसन ज़्यादातर कढ़ाई के नीचे बैठ जाता है और वहीं से जलने लगता है। तो इसलिए ग्रेवी में जले हुआ स्वाद ना आए, इसलिए हम इसको स्क्रेप करते हुए बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे हमारे टमाटर पेस्ट को पकते हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं और देखिए ग्रेवी से तेल अलग होने लगा है। तो अब हम इसमें प्याज, लहसुन और अदरक का जो हमने ड्राई पेस्ट बनाया था वो हम इस समय इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ये देखिए कितना बढ़िया रंग आया है हमारी ग्रेवी को बिना किसी आर्टिफिशियल कलर डाले, और खुशबू तो इतनी ज़बरदस्त है कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। अब इसे हम ढक्कन लगा के दो मिनट तक पका लेंगे ताकि मसाले आपस में अच्छे से ब्लेंड हो जाएं। दो मिनट बाद देखिए मसाले से तेल अलग हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। यहाँ आपको जैसी ग्रेवी पसंद हो, गाढ़ी या पतली, उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। पर अगर मेरे सजेशन से जाएंगे तो बहुत ज़्यादा पानी मत ऐड करिए क्योंकि matarpaneer की ग्रेवी थोड़ी थिक होती है। अगर आप ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो वो एकदम पतली पतली सी अच्छी नहीं लगती, तो इसलिए धीरे धीरे करके पानी डालिए। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर इसमें डालेंगे हम मटर। यहाँ मैंने फ्रोज़न मटर लिए हैं इसलिए मैं डायरेक्ट इन्हें इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो पहले आप उसे गर्म पानी में एक बॉईल ले लीजिए ताकि वो थोड़े से पक जाए और उसके बाद ग्रेवी में डालें। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और साथ ही में डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। और अब फिर से ढक्कन लगाकर हम इसे एक उबाल आने तक पका लेंगे।
ग्रेवी में उबाल आ चुका है और अब हम इसमें डालेंगे पनीर। यहाँ मैंने 500 ग्राम पनीर का इस्तेमाल किया है और साथ ही में डालेंगे ढेर सारा धनिया। एकदम हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे ताकि हमारे पनीर की जो क्यूब्स है वो टूटे नहीं और इसको फिर से एक बॉयल आने तक हम पकाएंगे। यहाँ पर यहाँ मैंने जो पनीर यूज़ किया है उसको मैंने फ्राई नहीं किया है। अगर आप चाहें तो आप उसको पहले फ्राई कर लें और उसके बाद यहाँ पे इस्तेमाल करें। और देखिए सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनकर तैयार हो गई है। आपके मेहमानों को यदि आपको इम्प्रेस करना हो या घर में ही dhabastyle सब्ज़ी खाने का मन हो तो इसे मेरे स्टाइल में ज़रूर बनाकर देखिए और वापस आकर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।